Hello friends, jharkhand current affairs, जिसमें हम सितंबर और अक्टूबर का जो करंट अफेयर्स है कुछ उनको देखेंगे और उसमें से जो है हम इसको ऑनलाइन की तरफ से देखेंगे। और जो इसमें पहला क्वेश्चन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, miss India charming universe Deepali किस शहर की हैं, साथ ही साथ डाक विभाग ने किस वीर शहीद पर डाक टिकट जारी किया है और जेएसएलपीएस में पहला स्थान किस जिले को मिला है। तो इस प्रकार के कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे और इसके बारे में पूरा डिटेल से हम जानेंगे। तो जो चैनल में नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन और अपडेट आप लोगों को मिलते रहे और ऐसे ही करंट अफेयर्स और साथ साथ अन्य अपडेट भी आपको मिलती रहे। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और झारखंड करंट अफेयर्स में जो सितंबर अक्टूबर 2021 के कुछ करंट अफेयर्स को हम देखते हैं और समझते हैं पूरी अच्छे तरीके से इसकी जानकारी को। पहला क्वेश्चन है, miss India charming universe Deepali Jharkhand के किस शहर की हैं? तो यह क्वेश्चन है, इसके ऑप्शन है रांची, जमशेदपुर, हजारीबाग और बोकारो। तो दीपाली जो है झारखंड के किस शहर की हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वह है रांची। तो रांची शहर की है मिस इंडिया चार्मिंग यूनिवर्स जो बनी है दीपाली। इसके बारे में पूरी जानकारी को देखते हैं कि क्या है जानकारी। तो जयपुर में आयोजित मिस इंडिया चार्मिंग यूनिवर्स में रांची की दीपाली झारखंड और रांची शहर का नाम रोशन किया। दीपाली ने झारखंड का नेतृत्व किया और देश भर के 50 से अधिक प्रतिभागियों को पीछे छोड़ने में सफल रही। तो दोस्तों यह जो मिस चार्मिंग यूनिवर्स है उसका आयोजन जयपुर में हुआ था और इसमें रांची की दीपाली जो है उन्होंने झारखंड और रांची शहर दोनों का नाम को रोशन किया है और ये झारखंड का ही नेतृत्व किया था और साथ ही साथ देश भर में 50 से ज़्यादा प्रतिभागी थे। तो इन सबों को यह पीछे छोड़ते हुए यह मिस इंडिया चार्मिंग यूनिवर्स बन गई रांची झारखंड की दीपाली। दीपाली पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और अब अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भारत का नेतृत्व करेंगी। तो दीपाली के बारे में यह है कि ये एक पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और अब जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं होंगी उसमें भारत का नेतृत्व करेंगी, यानी भारत को लीड करेंगी रांची की दीपाली। तो यह झारखंड के लिए एक प्राउड मोमेंट है, रांची शहर के लिए भी एक प्राउड मोमेंट है। तो आपको ये याद रखना है करंट अफेयर्स है इसी कारण से। तो दीपाली जो है वह झारखंड के रांची शहर की है। अगला क्वेश्चन है, डाक विभाग ने झारखंड के किस वीर शहीद के नाम पर डाक टिकट जारी किया है? ऑप्शन है बिरसा मुंडा, वीर बुधु भगत, तेलंगा खड़िया और तिलका मांझी। तो ये है क्वेश्चन कि डाक विभाग ने झारखंड के किस वीर शहीद के नाम पर डाक टिकट जारी किया गया। तो इसका जो सही उत्तर है वह है वीर बुधु भगत। तो बुधु भगत के नाम पर नया डाक टिकट झारखंड के वीर शहीद जो हैं उनके नाम पर ये डाक विभाग के द्वारा जारी हो चुका है। तो इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी को देख लेते हैं। तो वरीय डाक निरीक्षक सिलांगाई जाकर वीर बुधु भगत के नाम पर डाक टिकट जारी किया और डाक टिकट का प्रतीक चिन्ह वंशजों को प्रदान किया। तो दोस्तों जो वरीय डाक निरीक्षक थे वो इनके गांव जो है सिलांगाई गांव, वहीं पर जा कर के डाक टिकट को जारी किया। और डाक टिकट का जो प्रतीक होता है, प्रतीक चिन्ह, वह वीर बुधु भगत के वंशजों को प्रदान किए वरीय डाक निरीक्षक। तो हम यहाँ पे ये जानेंगे कि वीर बुधु भगत के नाम पर नया डाक टिकट जारी किया गया है डाक विभाग के द्वारा। तो ये भी भारत के साथ साथ झारखंड के लिए भी प्राउड मोमेंट है कि शहीदों को इस प्रकार से सम्मानित किया जा रहा है। तो आपको ये भी याद रखना है दोस्तों। बुधु बुधु भगत को अगर आपको जानना है उनके बारे में जानकारी, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जा कर के देख सकते हैं वीर बुधु भगत के बारे में। तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को जरूर से ज़रूर विजिट कीजिए। अगला क्वेश्चन है, फिल्म फेस्टिवल में best short film category में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किस नागपुरी फिल्म को मिला? तो यह है कि फिल्म फेस्टिवल में शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किस नागपुरी फिल्म को मिला? ऑप्शन है आपका गंगवा, धुमकुड़िया, फुलमुनिया, बांधा खेत। ये चार ऑप्शन है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है बांधा खेत। तो यह जो बांधा खेत है यह नागपुरी फिल्म है और इसको फिल्म फेस्टिवल में शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है। तो यह भी झारखंड के लिए एक प्राउड मोमेंट है कि यहाँ का जो है नागपुरी फिल्म बांधा खेत उसको बेस्ट फिल्म का शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में पुरस्कार मिला है। तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी को देख लेते हैं। फिल्म फेस्टिवल के शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में बेस्ट फिल्म अवार्ड बांधा खेत को मिला है। बांधा खेत शॉर्ट फिल्म को Covid nineteen international tribal film festival 2021 में तीन अवार्ड मिला है। तो दोस्तों इसमें तो आपको जान ही गए ही हैं कि बांधा खेत को बेस्ट फिल्म कैटेगरी में मिला ही है बेस्ट फिल्म का पुरस्कार, और इनको जो है Covid nineteen international tribal film festival जो कि 2021 का हुआ उसमें तीन अवार्ड भी मिले हैं इस बांधा खेत शॉर्ट फिल्म को। तो ये भी एक प्राउड मोमेंट है, अच्छी है झारखंड के लिए। दोस्तों इस फिल्म में आदिवासी किसान के बारे में बताया गया है जो कि अपना भरण पोषण के लिए अपनी जो ज़मीन है उसको गिरवी रखता है, उसको बांधा रखता है। तो ये इसी फिल्म में बताया गया है जिसमें एक आदिवासी किसान है जो कि अपना भरण पोषण करने के लिए अपनी ज़मीन को गिरवी रखता है, बांधा रखता है। तो यह है बांधा खेत फिल्म की कुछ कहानी और इसी को मिला है बेस्ट फिल्म का शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमशेदपुर की शशि संगीता बारा कहाँ के hot Monde Mrs India world wide 2020 के फिनाले में भाग लेंगी? तो यह क्वेश्चन है कि जमशेदपुर की हैं शशि संगीता बारा, वो कहाँ के hot Monde Mrs India world wide 2020 के फिनाले में भाग लेंगी? ऑप्शन है आपका लंदन, दुबई, लास वेगास और सिंगापुर। तो ये चार ऑप्शन है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है दुबई। तो दुबई में जो होगा hot Monday Mrs India world wide 2020, वहीं पर जमशेदपुर की शशि संगीता बारा भाग लेंगी। तो यह प्रतियोगिता 19 अक्टूबर को आयोजित होगी। तो यह 19 तारीख को आयोजित होगी। दोस्तों संगीता के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो शशि का जन्म और परवरिश दोनों रांची में हुआ है और ये जो है राज्य की आदिवासी लोक नृत्य छऊ को भी पेश करेंगी। तो दोस्तों ये जो है झारखंड के जो आदिवासी लोक नृत्य है छऊ, ये प्रसिद्ध भी है। तो छऊ का प्रदर्शन भी इनके द्वारा किया जाएगा और इनका जो जन्म और परिवेश परवरिश जो हुआ है वह रांची में ही हुआ है। तो आपको ये याद रखना है। तो ये जो है दुबई में होगा जो hot Monday Mrs India world wide 2020, उसी फिनाले में भाग लेंगी जमशेदपुर की शशि संगीता बारा। जेएसएलपीएस प्रतिभा सम्मान में पहला स्थान झारखंड के किस जिले को मिला है? आपका ऑप्शन है रांची, हजारीबाग, पूर्वी सिंहभूम और बोकारो। तो ये jslps प्रतिभा सम्मान में निम्न में से किस जिले को पहला स्थान मिला है? तो इसका जो सही उत्तर है वह है बोकारो। तो बोकारो जिले को पहला स्थान मिला है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे और क्या-क्या चीज़ें हुई है। तो जेएसएलपीएस की तरफ से खूंटी को रेशम पालन, गिरिडीह को काले गेहूं का आटा प्रोत्साहन, पाकुड़ को दाल मिल, गढ़वा को पीवीटीजी पाठशाला, रामगढ़ को बैकयार्ड पोल्ट्री, पलामू को लाह के लिए सांत्वना पुरस्कार दिया गया है। तो खूंटी को जो है रेशम पालन में सांत्वना पुरस्कार मिला है, गिरिडीह को काले गेहूं का आटा को प्रोत्साहन करने के लिए सांत्वना पुरस्कार मिला है, पाकुड़ को दाल मिल के लिए सांत्वना पुरस्कार मिला है, गढ़वा को पीवीटीजी पाठशाला के लिए, रामगढ़ को बैकयार्ड पोल्ट्री के लिए और पलामू को जो है वह लाह के लिए सांत्वना पुरस्कार मिल चुका है। और ये जो है जेएसएलपीएस, इसका फुल फॉर्म होता है Jharkhand state livelihood promotion society. तो यह होता है इसका फुल फॉर्म, ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर जो है jslps प्रतिभा सम्मान में जो पहला स्थान मिला है वह है बोकारो। तो ये सब सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब हम एक और क्वेश्चन को देख लेते हैं। निम्न में से किसने महिला राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप का खिताब जीता? ये क्वेश्चन है आपके लिए। ऑप्शन है दीप्ति कुमारी, कोमोलिका बारी, दीपिका कुमारी और इनमें से कोई नहीं। ये चार ऑप्शन है। तो किस महिला ने महिला राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो इसका सही उत्तर है दीप्ति कुमारी। तो ये आपको याद रखना है।
दीप्ति कुमारी ने जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जमशेदपुर में आयोजित चालीसवीं सीनियर नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप के महिला वर्ग का खिताब अपने नाम कर लिया है। तो जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जमशेदपुर में है, तो यहीं पर आयोजित हुआ था चालीसवीं सीनियर नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप। तो यहाँ के जो महिला वर्ग का खिताब है उनको दीप्ति कुमारी ने जीत लिया है और खिताब अपने नाम कर लिया। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दीप्ति कुमारी ने अपने ही राज्य झारखंड की कोमोलिका बारी को हरा करके यह खिताब अपने नाम किया और कोमोलिका दूसरे नंबर पर रही। तो कोमोलिका के साथ में ही इनका मैच था, तो इसमें से दीप्ति कुमारी ने कोमोलिका को हराया और यह खिताब अपने नाम कर लिया। ये दोनों झारखंड राज्य के ही तीरंदाज हैं और कोमोलिका सेकंड नंबर पर रही, दीप्ति कुमारी पहले नंबर पर। दोस्तों दीप्ति कुमारी जोन्हा रांची झारखंड की एक फेमस तीरंदाज हैं। तो ये है जोन्हा रांची की एक फेमस तीरंदाज दीप्ति कुमारी। तो आपको इतनी सारी जानकारी को याद रखना, ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि करंट अफेयर्स से लगातार क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो आपको इतनी सारी जानकारी को।